हेलो फ्रेंड्स, आज हम आए हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। आइए आप लोगों को लेके चलते हैं बिहार के रोहतास ज़िले में ऐसे पर्यटक स्थल पर जो डेहरी ऑन सोन से करीब आठ किलोमीटर और माँ तुतला भवानी झरना से लगभग आठ से दस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये डेहरी और तुतला भवानी के बीच का पर्यटक स्थल है जो काफ़ी मनमोहित पर्यटक स्थलों में से एक आता है, जिसका नाम इंद्रपुरी बराज है। फ्रेंड्स, हाल फ़िलहाल में इसके बगल में एक ऐसे पार्क का उद्घाटन किया गया है जिसको बिहार सरकार द्वारा बहुत ही अच्छे ढंग से बनाया गया है, जो देखने में काफ़ी खूबसूरत है। आने वाले हर पर्यटक तथा दर्शक एक बार ज़रूर इस पार्क तथा इस डैम को देखना पसंद करते हैं। ये काफ़ी मनमोहित डैम है, जिसको देखने के बाद बहुत ही सुकून का अनुभव होता है, जो अमरकंटक और सोन नदी दोनों के जलप्रपात को रोकता है। फ्रेंड्स, इस पर्यटक स्थल के बारे में कहा जाता है ये काफ़ी मनमोहित पर्यटक स्थलों में से एक है, जहां से एक पर्यटक स्थल ही नहीं कई गांवों को नहरों द्वारा सिंचाई का एक माध्यम है, जिससे काफ़ी गरीब किसान अपना पालन पोषण इस नहर के पानी द्वारा करते हैं और इसके साथ बिजली का उत्पादन भी इस डैम से होता है, जो आसपास के कई गांवों तक बिजली प्रवाहित करती है। फ्रेंड्स, इंद्रपुरी में इंद्रपुरी बैराज 1460 मीटर या आप छियालीस सौ सोलह फीट लंबा है और यह दुनिया का चौथा सबसे लंबा बैराज है। फ्रेंड्स, जो दुनिया में सबसे लंबा है। इंद्रपुरी बैराज का निर्माण 1960 के दशक में शुरू किया गया था और इसे 1968 में चालू किया गया था। फ्रेंड्स, 1873 से 1874 में देश के सबसे पुरानी सिंचाई प्रणालियों में से एक डेहरी में सोन के पार एक एनीकट के साथ विकसित किया गया था। सोन से नदी के दोनों किनारों पर नहर प्रणाली से पानी और बड़े क्षेत्र में सिंचाई की जाती है। एनीकट के आठ किलोमीटर ऊपर बैराज का निर्माण किया गया था। फ्रेंड्स, दो संपर्क नहरों ने नए जलाशय को पुरानी सिंचाई व्यवस्था से जोड़ा और इसे विस्तार भी दिया। इसमें 209 मील की मुख्य नहर है, एक सौ उनचास शाखा नहरें हैं और 1235 वितरितियां हैं। फ्रेंड्स, नहरें खेती के लिए बहुत ही फायदेमंद हैं। उन्होंने भूमि के एक बड़े क्षेत्र को एक बड़े उत्पादक क्षेत्र में बदल दिया है। ये झारखंड के गढ़वा जिले के कदवन और बिहार के रोहतास जिले के मटिवान के बीच सपूत के पार बांध का निर्माण प्रस्ताव है। फ्रेंड्स, इंद्रपुरी बांध को प्रकृति की गोद से निकलते हुए सोन नदी की लहरों के साथ खिलखिलाते देखना काफी मनमोहक दृश्य होता है। यह बांध अत्यंत सुंदर होने के साथ साथ अपनी नैसर्गिक आकर्षण की वजह से अति शांत एवं सुखदायी है।
दोस्तों, ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।